बढ़ती महंगाई के साथ ही अब लोगों को दाल रोटी खाना भी महंगा पड़ सकता है। दाल के भाव में अचानक आई तेजी से प्रदेश की आर्थिक राजधानी indore में दाल दलहन का व्यापार काफी प्रभावित हुआ है। मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी में दालों के भाव में अचानक आई तेजी से जहां होलसेल बाजार प्रभावित हुआ है, तो वहीं मध्यम वर्गीय और गरीब तबके पर महंगाई की मार पड़ रही है। indore के होलसेल दाल दलहन बाजार में दालों के उत्पादन में आई कमी के कारण जहां बाजार इससे प्रभावित हुआ है, तो वहीं लोगों के किचन तक पहुंचने वाली दाल फिर महंगी हो चली है। indore दाल चावल व्यापारी एसोसिएशन के उपाध्यक्ष दयाल गंगवानी ने छावनी स्थित अपने कार्यालय में आज बताया कि दाल के भाव में काफी तेजी होने के साथ ही उपभोक्ताओं में दालों की मांग काफी कम हुई है। तकरीबन 25 से 30 प्रतिशत फसलों का उत्पादन कम होने से दालों के भाव में एकाएक उछाल आई है। उन्होंने बताया है कि महाराष्ट्र और कर्नाटक सहित अन्य स्थानों से दालें indore से होलसेल बाजार में पहुंचती हैं, जहां से पूरे देश सहित प्रदेश में दालें डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। उन्होंने कहा कि दाल के थोक भाव की यदि बात की जाए तो वर्तमान में तुअर दाल का थोक भाव indore के बाजार में 90 से 130 रुपये प्रति किलो है, तो वहीं मूंग दाल का भाव 100 से 110 रुपये तक पहुंच गया है। मूंग मोगर 110 से 120, उड़द दाल 90 से 100, उड़द मोगर 115 से 120, चना दाल पैंसठ से 75 रुपए प्रति किलो उपलब्ध हो रही है। वहीं मसूर दाल 70 से 80 रुपए प्रति किलो होलसेल बाजार में मिल रहा है। दाल एसोसिएशन के पदाधिकारी की माने तो आगामी समय में दालों के भाव में कमी आने के आसार बने हुए हैं।